थाना पहुँचकर महिला करने लगी तंत्र मंत्र महिला तंत्र मंत्र से छुडाने लगी अपने पती को मंत्र फूख कर पुलिस वालों पर छीटने लगी चावल महिला ने अपने आपको बताया मा दुर्गा का आउतार फिर क्या हुआ थाने में देखें इस रिपोर्ट में एक महिला के सरावी पती को जब पुलस ने पकड़ा तो वो थाने पहुचकर तंतर मंत्र फूख कर अपने पती को थाना के हावालात से छोणाने में लग गई महिला को विस्वास था कि उसके तंत्र मंत्र से थाने के जेल का दर्वाजा खुलेगा और उसका पती हावालात से बाहर आ जाएगा महिला घंटो तंत्र मंत्र और जहार फूक करती रही और पुलिस वालों पर मंत्र फूक कर चावल छिड़कती रही जब ये सब हो रहा था तो पुलिस वाले भी महिला के मंत्र फूके हुए चावल को अपने उपर फेकता देख चौक गए ये तस्वीर उसी थाने की है जहाँ इस हावलात के पीछे उसका सरावी पती और बाहर महिला तंत्र मंत्र कर हावलात सहित पूरे थाने में मंत्र फूके हुए चावल फेंक रही है महिला ने खुद को मादुर्गा का आउतार बताते हुए थाने को अपने तंत्र मंत्र से भस्म कर देने की बात कही पहले ये सुनिए कि महिला ने क्या कहा फोर हम बताएंगे कि महिला के तंत्र मंत्र से उसका पती थाने के हवालात से बाहर आया या नहीं क्या नाम है संजु काल्थन आई है था नाम कोई पक्राल है तुम्हेरा क्या पक्राल है पती है उसे वो छोड़ाने आई है तो एदम भर के आई है पुरा भक्तिनी पतिक छोड़ाने आई है एदम भर के पूरा मामला बिहार के जमुही जिले के सिकंद्रा थाना छेत्र का है जहां अपने पती को छुडाने पहुंची महला पुलस के सामने तंत्र मंत्र टोना टोटका कर खेलती नजर आई सिकंद्रा थाना छेत्र के पंचमहुआ मुसहरी निवासी कार्तिक मांजी को सराब के नसे में पुलस ने पकड़ कर जेल भेजनी के लिए हावालात में बंद किया था इसी दोरान हाजत में बंद पती कार्तिक मांजी को छुडाने उसकी पत्नी संजु देवी ने अपने हाथों में डंडा लेते हुए अपने आपको दुरगा का आउतार बताते हुए सिकंद्रा थाना पहुँच गई इस दोरान महिला ने सिकंद्रा थाना में जमकर्नो टंकी की थाना पहुँचते ही महिला ने तंत्र मंत्र करते हुए उपस्तित सभी थाना के पताधिकारी एवंग अन लोगों के सिर के उपर चावल के दाने छीटना सुरू कर दिया और इसी दोरान कहने लगी कि मेरे आदेश के बगर इस दुनिया में कुछ नहीं हो सकता वहीं इस महिला के साथ पहुँची कई महिलाओं ने बताया कि यह एक भक्तिनी है इस से ज़ादा तुम लोग बात मत करो महिला की नौटंकी देखते हुए थाना ध्यक्ष जितेंदर देव दीपक के आदेश पर महिला पुलस के द्वारा उसे थाने से बाहर निकाला गया और उसके सरावी पती को जेल भेज दिया गया